नमस्कार दोस्तों, हमारे YouTube चैनल जॉब इन्फॉर्मेशन आपका स्वागत है। देखिए दोस्तों, यहाँ पर हम कुल मिलाकर तीन न्यूज़ हम आपको बताएँगे दोस्तों। तीनों तीनों न्यूज़ जो है आप, आप लोगों के लिए काम का न्यूज़ है दोस्तों। जी हाँ, पूरा न्यूज़ आप लोग जरूर देखेंगे दोस्तों। यहाँ पर जो है न्यूज़ आ रही है दोस्तों, सबसे पहले न्यूज़ आपको बताएंगे। देखिए, आदिवासी के लिए जो है बना जाति प्रमाण पत्र और आजीवन होगा मान्य। यह जो है कल का प्रोजेक्ट भवन में निर्णय लिया गया दोस्तों। यह जो निर्णय जो लिए हैं हेमंत सरकार खुद लिए हैं। देखिए, एक पूरा न्यूज़ क्या है, नई नियमावली के तहत देखिए गठित जनजातीय परामर्श समिति टी ए सी की सोमवार को जो है दूसरी बैठक हुई। प्रोजेक्ट भवन में मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अध्यक्षता में हुई इस बैठक में 11 प्रस्ताव को जो है मंजूरी दी गई है। और बैठक के बाद मंत्री चंपई सोरेन ने बताया कि आदिवासी अनुसूचित जनजाति के लिए जो है अब एक ही बार जाति प्रमाण पत्र बनेगा जो आजीवन मान्य होगा। इस प्रस्ताव को जो है जाति जनजातीय परामर्शता समिति यानी यानी जिसको हम लोग बोलेंगे टीएसी की बैठक में मंजूरी दी गई है। इसके अलावा सरना धर्म कोड, विश्वविद्यालय खोलने, जेल लंबे जेल में लंबे समय बंद आदिवासियों आदिवासियों के ज़मीन मामले समेत अन्य मुद्दों पर जो है वहाँ पर चर्चा की गई है। दोस्तों, आप लोगों के लिए ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ रहा होगा, आप लोगों के लिए उम्मीद करते हैं। आगे हम नेक्स्ट न्यूज़ की बात करेंगे। इससे पहले देखिए यहाँ पर जनजातीय भाषा के शिक्षक होंगे बहाल। बैठक में देखिए जनजातीय भाषा के भाषाओं की पढ़ाई के लिए प्राइमरी स्तर पर शिक्षक बहाल करने का निर्णय हुआ। जनजातीय समाज के धार्मिक स्थल को चिन्हित किया जाएगा। जनजातीय के आर्थिक, सामाजिक, शैक्षणिक शिक्षा के उत्थान पर जोर देने का भी निर्णय लिया गया है। ये दोस्तों कल जो है प्रोजेक्ट भवन में बैठक के दौरान एक निर्णय लिया गया था। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज़ जो है दोस्तों यहाँ पर है कि एकलव्य आवासीय विद्यालय खुलने से देखिए सौ प्रतिशत आदिवासी बच्चों को मिलेगा निःशुल्क शिक्षा। यह जो है न्यूज़ बंधु की तरफ से आ रहा है, हमारे पूर्व विधायक। देखिए यहाँ पर देखिए सिलागई में बन रहे एकलव्य आवासीय विद्यालय के निर्णय का विरोध कर रहे एक पक्ष के लोगों का जो है विधायक बंधु तिर्की ने चुनौती दी। विधायक ने कहा कि एकलव्य आवासीय विद्यालय खोलने से सौ प्रतिशत आदिवासी बच्चों को जो है निःशुल्क शिक्षा दी जाएगी। इसमें इंग्लिश मीडियम की पढ़ाई के साथ साथ खेलकूद सहित अन्य तरह के प्रशिक्षण भी दिए जाएंगे। इससे वहाँ के लोगों को जो है रोजगार भी मिले मिलेगा। श्री तिर्की ने कहा कि कुछ लोग स्वार्थवश वहाँ के ग्रामीण को दिग्भ्रमित कर रहे हैं। सोमवार को रांची स्थित आवास पर आयोजित संवाददाता सम्मेलन में उक्त बातें बंधु तिर्की ने कही, ये बातें कही। नेक्स्ट न्यूज हम लोग बात करेंगे दोस्तों। यहाँ पर नेक्स्ट न्यूज आपका आ रहा है कि सरकार तथा झारखंड कर्मचारी चयन आयोग से कोर्ट ने मांगा है जवाब। क्या जवाब है दोस्तों कि झारखंड हाईकोर्ट के justice doctor S N Pathak की अदालत ने गैर अनुसूचित जिले में हाई स्कूल शिक्षक नियुक्ति मामले में दायर याचिका पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सुनवाई की। अदालत ने सुनवाई के दौरान प्रार्थी का पक्ष सुनने के बाद राज्य सरकार, झारखंड कर्मचारी चयन आयोग यानी जेएसएससी को जवाब देने का निर्देश दिया है। मामले की अगली सुनवाई के लिए चार सप्ताह के बाद तिथि निर्धारित करने को कहा है। इससे पूर्व प्रार्थी की ओर से संस्कृत विषय में शिक्षक पद पर नियुक्ति के लिए जेएसएससी को उचित निर्देश देने का आग्रह किया गया। जेएसएससी की ओर से अधिवक्ता संजय पीपरवाल ने अदालत को बताया कि आयोग का जवाब तैयार हो गया है, लेकिन समय समय भाव के कारण जो है उसे दायर नहीं किया जा सका है। तो ये था दोस्तों पूरा न्यूज आज का। उम्मीद करते हैं आप लोगों को पसंद आया होगा। ज़रूर लाइक कर ले लाइक कर लीजिएगा दोस्तों और एक सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। धन्यवाद।